स्वागत है आप सभी का, नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रीति। आइए सुबह नौ बजे की खबरों की शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। संयुक्त राष्ट्र की ओर से घोषित आतंकियों की पनाहगाह, पाकिस्तान जवाब के अधिकार के इस्तेमाल में भारत ने कही बात, घाटी के मौजूदा हालात के लिए सीमा पार आतंकवाद जिम्मेदार। सिक्किम के रास्ते कैलाश मानसरोवर यात्रा शुरू करने के लिए चीन बातचीत को तैयार, चीनी विदेश मंत्रालय का बयान, ब्रह्मपुत्र जल पर आंकड़े मुहैया कराने पर करेगा विचार। प्रधानमंत्री ने जापान से रिश्तों को बताया बेहद महत्वपूर्ण, भारत दौरे पर आज आएंगे प्रधानमंत्री Shinzo Abe, high speed train की आधारशिला समारोह में होंगे शामिल। गोरखालैंड पर दूसरे दौर की वार्ता बेनतीजा, जीजेएम ने ठुकराई मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की बंद वापस लेने की अपील, नब्बे दिन से जारी है अनिश्चितकालीन हड़ताल। और Korea super series badminton tournament में पीवी सिंधु का पहला मैच, हांगकांग के खिलाड़ी च्यूंग इनगान से होगा सामना, प्रणीत और कश्यप समेत तेरह अन्य भारतीयों के मुकाबलों पर भी नजर। आतंकवाद और मानवाधिकार उल्लंघन के मुद्दे पर संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में भारत ने पाकिस्तान को करारा जवाब दिया है। भारत ने कहा है कि पाकिस्तान लगातार संयुक्त राष्ट्र की ओर से घोषित आतंकवादियों की पनाहगाह बना हुआ है। संयुक्त राष्ट्र में भारतीय स्थायी मिशन के प्रथम सचिव सुमित सेठ ने जवाब के अधिकार का इस्तेमाल करते हुए ये बात कही। उन्होंने कहा कि आतंकवाद मानवाधिकारों का गंभीर उल्लंघन है और इसे राष्ट्रीय समुदाय को स्वीकार करना चाहिए। सुमित सेठ ने यह भी कहा कि पाकिस्तान अपने ही नागरिकों के मानवाधिकारों का लगातार उल्लंघन करता रहा है, जिनमें पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर और बलूचिस्तान भी शामिल हैं। सुमित सेठ ने जम्मू कश्मीर की मौजूदा स्थिति के लिए सीमा पार आतंकवाद को जिम्मेदार ठहराया।
This is a country that has continued to provide sanctuary to UN designated terrorists. The present situation in the Indian state of Jammu and Kashmir is a direct result of sustained cross-border terrorism emanating from Pakistan. We reject attempts by Pakistan to denigrate the democratic choice that has been regularly exercised by the people of Jammu and Kashmir.
Bharat ने संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में जम्मू कश्मीर पर बयान को खारिज किया है। कश्मीर में मानवाधिकार को लेकर संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के उच्चायुक्त जैद राद अल हुसैन ने बयान दिया था। जिनेवा में संयुक्त राष्ट्र कार्यालय में भारत के स्थायी प्रतिनिधित्व राजीव चंदन ने कहा कि राद अल हुसैन का बयान वास्तविकता से परे है। उन्होंने कहा कि आतंकवाद केंद्रीय मुद्दा है और संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद ने इसकी अनदेखी की है।
We have also noted that the issue of human rights situation in Indian state of Jammu and Kashmir has been raised. It is a matter of regret that the central role of terrorism is once again being overlooked. Assessments of human rights should not be a matter of political convenience.
Kailash Mansarovar यात्रा फिर शुरू करने को लेकर चीन भारत से बातचीत के लिए तैयार हो गया है। सिक्किम रूट को डोकलाम विवाद के बाद चीन ने बंद कर दिया था। चीन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता गेंग शुआन ने कहा है कि चीन भारत के साथ इस रास्ते को खोलने और तीर्थयात्रियों से जुड़े दूसरे मुद्दों पर बातचीत के लिए तैयार है। मानसरोवर जाने का सिक्किम का रास्ता 2015 से शुरू हुआ था, इसलिए तीर्थयात्री बसों के जरिए नाथुला से 1500 किलोमीटर की दूरी तय करके कैलाश पहुँचते हैं। इसके अलावा चीन ने दोनों देशों के बीच नरमी के भी संकेत दिए हैं। चीन भारत के बीच तिहत्तर दिनों तक चले डोकलाम विवाद ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में शुरू होने से एक हफ्ते पहले ही दोनों देशों ने इस गतिरोध को खत्म कर दिया था। चीन ने ब्रह्मपुत्र नदी का जलीय आंकड़ा भारत को देने पर फिलहाल विचार करने की बात कही है। जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे दो दिन के भारत दौरे में आज गुजरात के अहमदाबाद पहुंचेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उनकी अगवानी करेंगे। जापान के प्रधानमंत्री गांधीनगर में भारत जापान बारहवें वार्षिक शिखर सम्मेलन में शामिल होंगे। इस दौरान वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ दोनों देशों के बीच विशेष रणनीतिक और वैश्विक साझेदारी बनाने पर चर्चा करेंगे और विभिन्न क्षेत्रों में जारी सहयोग की प्रगति की समीक्षा करेंगे और भविष्य की दिशा तय करेंगे। दोनों नेता गुरुवार को अहमदाबाद और मुंबई के बीच भारत की पहली हाई स्पीड रेल परियोजना की आधारशिला रखेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट करके कहा है कि वो प्रधानमंत्री शिंजो आबे का स्वागत करने को उत्सुक हैं। प्रधानमंत्री ने अंग्रेजी के अलावा जापानी भाषा में भी ट्वीट किया है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री आबे और मैं तेरह और चौदह सितंबर को कई कार्यक्रमों में भाग लेंगे। इन कार्यक्रमों का मकसद भारत जापान संबंधों को और आगे बढ़ाना है। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत जापान के साथ अपने संबंधों को काफी महत्व देता है और हम विभिन्न क्षेत्रों में द्विपक्षीय रिश्तों को और आगे बढ़ाने के लिए आशान्वित हैं।
Our shared values of uh, uh, openness, democracy, and respect for the rule of law, and uh, a high degree of convergence in the political, economic, and strategic interests provide an enduring basis for a strong partnership between India and Japan. Uh, and we hope we, we are confident that Prime Minister Abe's visit will present an occasion to demonstrate uh, this concretely.
यूरेशियाई क्षेत्र में अपना प्रभाव बढ़ाने के मकसद से भारत ने कल बेलारूस के साथ दस समझौतों पर हस्ताक्षर किए। इन करार में विज्ञान और तकनीक में सहयोग से लेकर रक्षा क्षेत्र में साथ मिलकर मैन्युफैक्चरिंग शामिल है। बेलारूस ने भारत से यूरेशियाई संघ के साथ मुक्त व्यापार संधि करने का प्रस्ताव भी रखा है।
दो दिन की भारत यात्रा पर आए बेलारूस के राष्ट्रपति अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने मंगलवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ शिखर वार्ता की। इसके बाद दोनों देशों के बीच कौशल विकास, खेल, वोकेशनल शिक्षा, कृषि, तेल और गैस क्षेत्र में सहयोग के लिए करार हुआ। इसके अलावा संस्कृति, पोटाश उत्पादन और भवन निर्माण में सहयोग का समझौता हुआ। भारत और बेलारूस मैन्युफैक्चरिंग और दवाई के क्षेत्र में भी सहयोग को बढ़ाएंगे।
We decided to enhance our interaction in all aspects of our cooperation. Found in President Lukashenko matching enthusiasm and desire to scale up our partnership for the benefit of our people.
Bharat Belarus के राजनयिक संबंधों की रजत जयंती के मौके पर एक पोस्टल स्टैंप भी जारी किया गया। भारत और बेलारूस ने मेक इन इंडिया के तहत रक्षा क्षेत्र में संयुक्त उत्पादन पर सहमति जताई। बेलारूस ने भारत को यूरेशियन जोन के साथ मुक्त व्यापार संधि करने की पेशकश की है।
Last year, Indian companies made a positive beginning with three joint ventures in pharmaceuticals. Possibility for partnership also exists in manufacturing of tires, agro-industrial machinery and mining equipment.
По международной повестке дня у нас нет практически никаких расхождений. Мы договорились укреплять сотрудничество в рамках национальных организаций, активно взаимодействовать в поиске эффективных и отвечающих интересам всех государств решений глобальных и региональных проблем современности.
बेलारूस के राष्ट्रपति अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू से भी मुलाकात की। दोनों नेताओं ने द्विपक्षीय मुद्दों पर बातचीत की। बेलारूस के राष्ट्रपति ने विदेश मंत्री सुषमा स्वराज से भी मुलाकात की। इसके पहले सुबह राष्ट्रपति भवन में बेलारूस के राष्ट्रपति को राजकीय सम्मान के साथ स्वागत किया गया।
बेलारूस यूरेशिया और यूरोपियन यूनियन के पास स्थित है और इसके पास बहुत अच्छा मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी है जो भारी उद्योग के लिए भी उपयोगी है। बेलारूस के साथ बढ़ता संबंध भारत के लिए काफ़ी अच्छा है। राज्यसभा टेलीविजन के लिए कैमरा पर्सन मनोज के साथ दिल्ली से अखिलेश सुमन।
केंद्रीय कर्मचारियों के महंगाई भत्ते को चार फीसदी से बढ़ाकर पांच फीसदी कर दिया गया है। केंद्रीय कैबिनेट का ये फैसला एक जुलाई से लागू होगा।
मंत्रिमंडल विस्तार के बाद पहली कैबिनेट की बैठक में मंगलवार को कई फैसलों को मंजूरी दी गई। केंद्रीय कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में एक फीसदी का इजाफा कर दिया गया है। अब एक जुलाई से इन्हें पांच फीसदी महंगाई भत्ता मिलेगा। इस फैसले से करीब पचास लाख कर्मचारी और इकसठ लाख पेंशनरों को फायदा होगा। इससे सरकारी खजाने पर हर साल तीन हजार करोड़ का अतिरिक्त बोझ पड़ेगा।
हमने one percent DLS allowance increase को एडिशनल को अप्रूव कर दिया है।
जिसमें आपको जानकर खुशी होगी कि जो सेवेंथ पे कमीशन का रिकमेंडेशन आया है उसके लाइट में।
इसके अलावा सरकारी और निजी क्षेत्र के कर्मचारियों के लिए ग्रेचुइटी की अधिकतम सीमा भी 10 से बढ़ाकर 20 लाख रुपए की गई है। इसके लिए payment for gratuity amendment bill 2017 को संसद में पेश किया जाएगा। कैबिनेट ने बीएसएनएल के टावर एसेट्स को अलग करने को भी मंजूरी दी है। इसके तहत बीएसएनएल की बजाय टावर लगाने के लिए दूसरी कंपनी बनेगी।
कैबिनेट ने भारत संचार निगम लिमिटेड को भी ये अधिकार प्रदान कर दिया है कि वो एक सब्सिडियरी बना करके जिसका पूरा स्वामित्व भारत संचार निगम लिमिटेड का होगा, ये टावर की फुल पोटेंशियलिटी को हार्नेस करने का काम कर सके।
केंद्रीय कैबिनेट के बाद कैबिनेट की आर्थिक मामलों की समिति की बैठक में भी कई फैसले हुए। इसमें बाराबंकी अकबरपुर के बीच रेलवे लाइन को मंजूरी, दो किलोमीटर लंबी दाउंद मुलुंड रेलवे लाइन का दोहरीकरण शामिल है। बजट घोषणा के मुताबिक डेयरी उद्योग के लिए कोष बनाए जाने को मंजूरी दी गई है। अगले 10 सालों में करीब 11,000 करोड़ के इस फंड से डेयरी क्षेत्र का विकास होगा। पंचानन मिश्रा, Rajya Sabha TV.
दिव्यांगजनों के बेहतर भविष्य के लिए दिल्ली में इंक्लूसिव इंडिया समिट 2017 की शुरुआत हुई। कार्यक्रम में सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री थावरचंद गहलोत ने कहा है कि सरकार ने बीते सालों में दिव्यांग लोगों के लिए कई नहल पह, नई पहल की हैं। दिव्यांगजनों की शिक्षा और रोजगार के आरक्षण को सुनिश्चित करने के लिए भी सरकार ने काम किए हैं। सम्मेलन में केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने कहा कि दिव्यांगजनों के विकास की योजनाओं को शहरों से गाँव तक ले जाने की जरूरत है। साथ ही करियर काउंसलिंग के लिए भी कदम उठाए जाने चाहिए। इस सम्मेलन में देश भर से आए विशेषज्ञों ने हिस्सा लिया, जिन्होंने अपने अनुभव और सुझाव रखे।
हर क्षेत्र में छियालीस हजार के आसपास हमने इन वर्गों के लोगों को लाभान्वित किया है। उसमें कौशल प्रशिक्षण और ऋण सुविधा भी है रोजगार उपलब्ध कराने की दृष्टि से।
ग्रामीण अंचलों में ग्राम पंचायतों के साथ मिलकर हम व्यवस्था को और कैसे दुरुस्त कर सकते हैं, इस पर आज अगर इस समिट में कहीं ना कहीं चर्चा हो तो मुझे लगता है कि विशेषतः इंस्टीट्यूशनली ग्रामीण अंचल में हम इस कार्यक्रम को और सफल बना सकते हैं।
सुप्रीम कोर्ट में कहा है कहा है कि अगर विवाह के दोनों पक्षकार राजी हों तो उन्हें तलाक के लिए छह महीने का इंतजार नहीं करना होगा। अदालत के मुताबिक अगर पति पत्नी दोनों ने एक साथ नहीं रहने का फैसला ले लिया है और उन दोनों के साथ आने की गुंजाइश खत्म हो गई है तो निचली अदालतें पक्षकारों को छह महीने की कूलिंग पीरियड में छूट दे सकती हैं। हिंदू विवाह कानून के मुताबिक तलाक के लिए आवेदन करने पर पति पत्नी को छह महीने का समय दिया देता था, जिसमें वो अपने फैसले पर दोबारा सोचते थे। इसे ही कूलिंग पीरियड कहा जाता था। कूलिंग पीरियड के बाद भी अगर पति पत्नी राजी नहीं होते थे तो उन दोनों के बीच तलाक हो जाता था। सुप्रीम कोर्ट ने आठ साल से एक दूसरे से अलग रह रहे एक दंपति की याचिका पर यह फैसला दिया है। दंपति ने अदालत से छह महीने के कूलिंग पीरियड से ढील देने की मांग की थी।
सुप्रीम कोर्ट ने शर्तों के साथ दिल्ली एनसीआर में पटाखों की बिक्री की इजाजत दी है। कोर्ट ने पिछले साल नवंबर के आदेश में संशोधन कर दिया है। पटाखों की बिक्री के लिए स्थायी और खुदरा लाइसेंस पर लगी रोक को अदालत ने कुछ समय के लिए हटा दिया है। अदालत ने कहा कि दिवाली के बाद वायु की गुणवत्ता देखते हुए इस आदेश की समीक्षा की जा सकती है। कोर्ट ने दिल्ली पुलिस को अस्थायी लाइसेंसों की संख्या कम करने का निर्देश भी दिया है। पिछले साल की तुलना में अदालत ने इसकी अधिकतम सीमा 500 निर्धारित की है। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अध्यक्ष की अगुवाई में समिति का गठन किया है। ये समिति पटाखों से लोगों के स्वास्थ्य पर पड़ने वाले असर का अध्ययन करेगी। समिति को अपनी रिपोर्ट 31 दिसंबर 2017 तक कोर्ट को सौंपनी होगी। खबरें जारी है, लौट रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
सरोजनी नायडू, स्वतंत्रता सेनानी, कवित्री और वक्ता, कांग्रेस की अध्यक्ष निर्वाचित होने वाली पहली भारतीय महिला सरोजनी ने तेरह साल की उम्र में रची थी पहली कविता। आजादी के बाद वो बनी देश की पहली महिला राज्यपाल। भारत कोकिला के नाम से मशहूर सरोजनी नायडू हैं नारी शक्ति की अनूठी मिसाल।
केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने कश्मीर के हालात में सुधार के लिए सभी राजनीतिक पार्टियों से सहयोग की अपील की है। उन्होंने सीमा पार से लगातार गोलीबारी पर भी पाकिस्तान को चेतावनी दी है। केंद्र सरकार ने सीमावर्ती इलाकों में रह रहे लोगों की समस्या दूर करने के लिए विशेषज्ञ समिति बनाने का फैसला किया है। गृह मंत्री ने साफ किया कि केंद्र सरकार राज्य के तीनों क्षेत्रों जम्मू, कश्मीर और लद्दाख के एक समान विकास के लिए प्रतिबद्ध है।
और बहुत आतंकवादी बढ़ रहे हैं, ऐसा मैं
केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि पाकिस्तान सीमा पर गोलीबारी से बाज नहीं आ रहा है।
बहुत लेकिन जो टेररिस्ट हैं
जम्मू में उन्होंने साफ किया कि रवैये में बदलाव नहीं लाने पर पाकिस्तान को सबक सिखाना पड़ेगा।
स्टेट सब्जेक्ट हैं और जितनी स्टेट गवर्नमेंट्स हैं,
राजनाथ सिंह का कहना है कि पाकिस्तान भारत के साथ रिश्तों में सुधार को लेकर दिलचस्पी नहीं दिखा रहा। उन्होंने सीमा की सुरक्षा को केंद्र सरकार की प्राथमिकता करार दिया। गृहमंत्री ने कहा कि जहां पर फेंसिंग संभव नहीं है, ऐसे इलाकों में रडार, सेंसर्स और कैमरों की सहायता से सुरक्षा पुख्ता की जा रही है।
लगातार पाकिस्तान के तरफ से जिस प्रकार से सीज फायर वायलेशन हो रहा है, उससे मुझे लगता है कि सचमुच पाकिस्तान भारत के साथ अपने रिश्तों को सुधारने में बिल्कुल दिलचस्पी नहीं रखता है। सीज फायर वायलेशन के सिलसिले को पाकिस्तान को बंद करना होगा, क्योंकि हमारी सेना हो अथवा हमारी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के जवान, वह उन्हें मुंहतोड़ जवाब दे रहे हैं और ऐसे हालात पैदा करेंगे कि उन्हें मजबूर होकर सीज फायर वायलेशन आज नहीं तो कल बंद करना ही पड़ेगा।
सीमा पार से गोलीबारी में जो नागरिक मारे जाते हैं या जो 50 फ़ीसदी से ज़्यादा विकलांग हो जाते हैं, उनको पाँच पाँच लाख रुपए की राशि दी जाएगी। केंद्र सरकार ने सीमा पर रह रहे लोगों की समस्याओं को दूर करने के लिए विशेषज्ञों की समिति बनाने का भी फैसला किया है।
सीमावर्ती इलाकों में रहने वाले लोगों की समस्याओं और चुनौतियों का अध्ययन करने वाला एक एक्सपर्ट ग्रुप भी बनाने का हम, हम लोगों ने फैसला किया है। बॉर्डर एरिया डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के तहत जो फंड है उसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन कैसे हो, कहां कहां करना चाहिए, इस संबंध में वह एक्सपर्ट ग्रुप अथवा उसे स्टडी ग्रुप कहें, वह अपनी रिपोर्ट देगा और उस पर हम लोग अमल करेंगे।
केंद्र ने कश्मीर घाटी में रह रहे प्रवासियों को तीन हज़ार नौकरी देने का फैसला किया है। इसके लिए राज्य को 1080 करोड़ की राशि दी गई है। पाक अधिकृत कश्मीर से आए प्रवासियों के पुनर्वास के लिए 2000 करोड़ के पैकेज को मंजूर किया गया है। राजनाथ सिंह के मुताबिक आधार से लिंक कर इसे बांटा जाएगा। गृहमंत्री राजनाथ सिंह चार दिन के जम्मू कश्मीर दौरे पर थे। मंगलवार को दिल्ली रवाना होने से पहले राजनाथ सिंह ने विपक्षी party Congress, National Conference, Panthers party के अलावा सत्ताधारी पीडीपी और बीजेपी के प्रतिनिधिमंडलों से मुलाकात की। इससे पहले सोमवार को जम्मू में उन्होंने समाज के अलग अलग तबके के 28 प्रतिनिधिमंडलों से मुलाकात की थी। Bureau report, Rajya Sabha TV.
पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने दार्जिलिंग में जारी अनिश्चितकालीन बंद वापस लेने की अपील की है। साथ ही उन्होंने सामान्य स्थिति बहाल करने में मदद करने का आह्वान किया है। सिलीगुड़ी में उन्होंने पर्वतीय पार्टियों के साथ दूसरे दौर की बैठक को सकारात्मक और रचनात्मक करार दिया। उन्होंने कहा कि लोकतंत्र में हर कोई अपनी बात और मांग रख सकता है। बनर्जी ने कहा कि वो पर्वतीय इलाके में स्थायी समाधान के पक्षधर हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि मौजूदा संकट के समाधान के लिए बातचीत जारी रहेगी और अगले दौर की बैठक 16 अक्टूबर को होगी। इस बीच जीजेएम प्रमुख बिमल गुरुंग ने मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की अनिश्चितकालीन हड़ताल वापस लेने की अपील को ठुकरा दिया है। मराठा आरक्षण पर महाराष्ट्र सरकार ने कैबिनेट उप समिति का गठन कर दिया है। पीटीआई के मुताबिक पाँच सदस्यीय समिति की अध्यक्षता राजस्व मंत्री चंद्रकांत पाटिल करेंगे। समिति के सदस्यों में बीजेपी के गिरीश महाजन और संभाजी पाटिल के अलावा शिवसेना के दिवाकर राउते और एकनाथ शिंदे भी शामिल हैं। 9 अगस्त को शिक्षा और नौकरियों में आरक्षण की मांग को लेकर मराठा समुदाय ने मुंबई में मूक मोर्चा निकाला था। इसी दिन मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने राज्य विधानसभा में इस मामले पर कैबिनेट उप समिति बनाने की घोषणा की थी।
और अब राजनीति से जुड़ी कुछ और खबरें। एआईएडीएमके ने वीके शशिकला को महासचिव पद से बर्खास्त कर दिया है। पार्टी के आम परिषद की बैठक में कल ये फैसला हुआ। पार्टी अब पुराना नाम और चुनाव चिन्ह हासिल करने की कोशिश करेगी। इस बीच डीएमके ने सरकार को विश्वास मत हासिल करने का निर्देश देने के लिए मद्रास हाईकोर्ट में याचिका दी है।
अन्ना द्रमुक की आम परिषद की बैठक में मंगलवार को कई बड़े फैसले हुए। महासचिव पद से वी के शशिकला को बर्खास्त कर दिया गया है। शशिकला के सभी फैसलों को रद्द कर दिया गया है। साथ ही महासचिव का पद खत्म कर दिया गया है। पार्टी में समन्वयक और संयुक्त समन्वयक के दो पद बनाए गए हैं। उप मुख्यमंत्री ओ पन्नीरसेल्वम पार्टी के समन्वयक होंगे तो मुख्यमंत्री के पलानीसामी संयुक्त समन्वयक। दोनों के पास पार्टी के सभी प्रशासनिक अधिकार होंगे। अब अन्ना द्रमुक पुराना नाम और दो पत्ते वाला चुनाव चिन्ह हासिल करने की कोशिश करेगा। हालाँकि दिनाकरन गुट ने इन फैसलों को अवैध बताया है।
It is not, it is not at all a general council meeting. People who are attended are not general council members. And moreover, general council should be conducted only with the permission of the general secretary.
अन्ना द्रमुक के दोनों गुटों के विलय के बाद यह आम परिषद की पहली बैठक थी। 21 अगस्त को दोनों गुटों का विलय हुआ था। इसके बाद दिनाकरन गुट के 19 विधायकों ने राज्यपाल से मुलाकात कर मुख्यमंत्री के पलानीसामी में अविश्वास जताते हुए उन्हें हटाने की मांग की थी। हालाँकि मुख्यमंत्री का दावा है कि सभी 134 विधायक उनके साथ हैं। तमिलनाडु के विपक्षी दल भी मुख्यमंत्री से दोबारा विश्वास मत हासिल करने की मांग कर रहे हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV.
चुनाव आयोग ने जेडीयू के बागी नेता शरद यादव के दावे को खारिज कर दिया है। चुनाव आयोग का कहना है कि शरद यादव अपने दावे के पक्ष में कागजात या दस्तावेज उपलब्ध नहीं करा सके। 25 अगस्त को शरद यादव ने चुनाव आयोग में याचिका दायर की थी, जिसमें उन्होंने अपने गुट को असली जनता दल यूनाइटेड होने का दावा किया था। गुरदासपुर लोकसभा सीट के लिए उपचुनाव 11 अक्टूबर को होगा। केरल की वेंगरा विधानसभा सीट के लिए भी इसी दिन उपचुनाव कराया जाएगा। इसके लिए अधिसूचना 15 सितंबर को जारी की जाएगी और उसी दिन से नामांकन पत्र भरने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। नामांकन पत्र भरने की आखिरी तारीख 27 सितंबर होगी। गुरदासपुर लोकसभा सीट बीजेपी सांसद विनोद खन्ना के निधन के बाद खाली हो गई थी। दिल्ली विश्वविद्यालय छात्र संघ चुनाव के लिए मंगलवार को मतदान होने के साथ ही उम्मीदवारों की किस्मत ईवीएम में बंद हो गई। कड़ी सुरक्षा के बीच हुए चुनाव में करीब तैंतालीस फीसदी वोटिंग हुई। माना जा रहा है कि एबीवीपी और एनएसयूआई के बीच मुख्य मुकाबला है और इसके नतीजे आज आने वाले हैं।
खुदरा महंगाई दर बढ़कर पांच महीने के शीर्ष स्तर पर पहुंच गई है। अगस्त में ये दर तीन दशमलव तीन छह फीसदी रही। जुलाई में खुदरा महंगाई दर दो दशमलव तीन छह फीसदी थी। अगस्त में फल और सब्जियां महंगी हुई, साथ ही तैयार भोजन, स्नैक्स और मिठाइयां भी महंगी हुई। हालांकि मांस, मछली, तेल सस्ते हुए। जुलाई में औद्योगिक उत्पादन की वृद्धि दर घटकर एक दशमलव दो फीसदी पर आ गई। पिछले साल इसी महीने में ये दर चार दशमलव पांच फीसदी थी। जुलाई में विनिर्माण और पूंजीगत सामानों के उत्पादन में गिरावट आई। जुलाई में विनिर्माण क्षेत्र की वृद्धि दर शून्य दशमलव एक फीसदी रही। हालांकि बिजली उत्पादन और खनन क्षेत्र का प्रदर्शन अच्छा रहा। नेपाल के राजदूत दीप कुमार उपाध्याय ने भारत और नेपाल को अभिन्न मित्र बताया। फॉरेन कॉरेस्पॉन्डेंट क्लब में उन्होंने कहा कि दोनों देशों को बाढ़ जैसी आपदाओं से निपटने के लिए रणनीति तैयार करनी होगी। इसके अलावा दोनों देशों को व्यापार बढ़ाने के लिए भी नई पहल करनी होगी। दीप कुमार उपाध्याय ने कई और अहम मसलों पर राय दी। उन्होंने नेपाल के प्रधानमंत्री का भारत दौरा भी सफल बताया। दीप कुमार ने दोनों देशों को सांस्कृतिक तौर पर काफी समान बताया और कहा कि हमें भविष्य में संबंधों को और मजबूत करने की जरूरत है। ऐसे में नेपाल के प्रधानमंत्री ने हाल ही में भारत का दौरा किया था और इसमें कई अहम समझौते हुए थे।
We should go for the solution. That is that was my submission, and we're trying to make some kind of seminar, especially in Lucknow, Patna, and Kathmandu, and try to find some kind of latest technology which may help both the countries and the, both the peoples, especially the flood control, water for irrigation, the power generation, it will, and the navigation to Nepal.
राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने भारतीय मूल की अमेरिकी वकील मनीषा सिंह को आर्थिक कूटनीति का प्रभारी बनाते हुए महत्वपूर्ण प्रशासनिक पद के लिए नामित किया है। फ्लोरिडा की मनीषा सिंह फिलहाल मुख्य काउंसिल और सीनेटर डैन सुलिवन की वरिष्ठ नीति सलाहकार हैं। अगर सीनेट में, सीनेट में उनके नाम की पुष्टि हो जाती है तो वो आर्थिक मामलों के सहायक विदेश मंत्री के तौर पर चार्ल्स रिवकिन का स्थान लेंगी। उनका नामांकन सोमवार को सीनेट को भेजा गया है। रिवकिन ने जनवरी में ट्रंप के अमेरिका के पैंतालीसवें राष्ट्रपति के तौर पर शपथ लेने पर इस्तीफा दे दिया था और जिसके बाद से ये पद खाली था। बात खेलों की, Korea super series badminton tournament दक्षिण कोरिया की राजधानी सियोल में शुरू हो गई है। महिला सिंगल्स में पीवी सिंधु जबकि पुरुष सिंगल्स में P Kashyap, H S Prannoy, B Sai Praneeth, Sameer Verma और सौरभ वर्मा आज अपने अपने अभियान की शुरुआत करेंगे। टूर्नामेंट के अपने पहले मैच में पीवी सिंधु का सामना हांगकांग के खिलाड़ी च्यूंग एंग गांग यी से होगा। टूर्नामेंट में भारत की तरफ से चौदह खिलाड़ी शामिल हो रहे हैं। हालांकि साइना नेहवाल और के श्रीकांत इस टूर्नामेंट में हिस्सा नहीं ले रहे हैं।
बात खास शख्सियत की, महान क्रांतिकारी जतीन्द्रनाथ दास की आज पुण्यतिथि है। वो स्वतंत्रता संग्राम के ऐसे क्रांतिकारी थे जिन्होंने तिरसठ दिनों के अनशन के बाद देश की आज़ादी के लिए जेल में ही अपने प्राण त्याग दिए। 14 जून उन्नीस सौ उनतीस को क्रांतिकारी गतिविधियों के आरोप में इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और उन पर लाहौर षड्यंत्र केस में मुकदमा चला। जेल में क्रांतिकारियों के साथ राजबंदियों के समान व्यवहार नहीं होने के कारण क्रांतिकारियों ने 13 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस से अनशन शुरू कर दिया। जतीन्द्रनाथ भी इसमें शामिल हुए। अनशन के तिरसठवें दिन जेल में ही उनका देहांत हो गया। हिंदी फिल्मों के मशहूर गीतकार, मशहूर शायर अनजान की आज पुण्यतिथि है। साहित्य के करिश्माई व्यक्तित्व अनजान का जन्म 28 अक्टूबर 1930 को उत्तर प्रदेश के बनारस में। उनका असली नाम लालजी पांडे था। करियर की शुरुआत उन्नीस सौ तिरपन में फिल्म गोलकुंडा का कैदी से उन्होंने की। उन्नीस सौ तिरसठ में पंडित रविशंकर के संगीत से सजी फिल्म गोदान में उनके गीत चलिए आज गोरी पिया की नगरिया की कामयाबी के बाद अनजान ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा।
रास रचाए नटखट नंद गोपाल बिरज में होरी खेलत नंदलाल।
छू कर मेरे मन को किया तूने क्या इशारा, बदला ये मौसम लगे प्यारा जग सारा।
रोते हुए आते हैं सब, हंसता हुआ जो जाएगा वो मुकद्दर का सिकंदर, वो मुकद्दर का सिकंदर जाने मन कहलाएगा।
और अब आखिर में हेडलाइंस। संयुक्त राष्ट्र की ओर से घोषित आतंकियों की पनाहगाह पाकिस्तान, जवाब के अधिकार के इस्तेमाल में भारत ने कही बात, घाटी के मौजूदा हालात के लिए सीमा पार आतंकवाद जिम्मेदार। सिक्किम के रास्ते कैलाश मानसरोवर यात्रा शुरू करने के लिए चीन बातचीत को तैयार, चीनी विदेश मंत्रालय का बयान, ब्रह्मपुत्र जल पर आंकड़े मुहैया कराने पर करेगा विचार। प्रधानमंत्री ने जापान से रिश्तों को बताया बेहद महत्वपूर्ण, भारत दौरे पर आज आएंगे प्रधानमंत्री Shinzo Abe, high speed train के आधारशिला समारोह में होंगे शामिल। गोरखालैंड पर दूसरे दौर की वार्ता बेनतीजा, जीजेएम ने ठुकराई मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की बंद वापस लेने की अपील, नब्बे दिन से जारी है अनिश्चितकालीन हड़ताल।
और Korea super series badminton tournament में पीवी सिंधु का पहला मैच हांगकांग के खिलाड़ी चियुंग एनगान से होगा सामना। प्रणीत और कश्यप समेत तेरह अन्य भारतीयों के मुकाबलों पर भी नजर। और फिलहाल सुबह नौ बजे की खबरों में मेरे साथ इतना ही। आगे आप देख सकते हैं देश देशांतर। नमस्कार।